Hello everyone, welcome to chemistry competition. So guys start करते हैं Stereochemistry. आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें हमारा रहता है आज आइसोमर। आइसोमर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इलेवन ट्वेल्थ क्लास में भी हमने एक रट्टा किया था इसमें कि जिनका molecular formula same होगा लेकिन उनकी जो स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट होगी, क्या बोलते हैं हमारे आइसोमर। याद है ना आपके? तो देखो स्टार्ट करते हैं हम अपना आइसोमर। जो हमारे आइसोमर होता है उसमें क्या होता है, molecular formula same but जो उनकी स्ट्रक्चर होती है वो क्या हो जाएगी उनकी डिफरेंट। अब देखते हैं कैसे होगी। देखो हमने यहाँ पर कुछ ऐसे लिया, वन टू थ्री फोर फाइव, ये पेंटेन है हमारा। इस पर हमने क्या किया, वन पोजीशन पर बी आर लगा दिया। अगर हम टू पोजीशन पर यहाँ क्या लगा है, बी आर लगा है। अगर इसका आपसे formula पूछा जाए तो क्या आ जाएगा, C five H eleven B R. क्या आ जाएगा, C five H eleven B R. इसी प्रकार यहाँ पर क्या होगा, कुछ हमने ऐसे किया। अब यहाँ पर क्या है, वन टू टू पोजीशन पर बी आर है और यहाँ पर one two three three position पर बी आर है। अब देखो क्या molecular formula हमारा सेम है। हमारे कार्बन काउंट करो, one two three four five, five number of carbon है, सी फाइव हमारे यहाँ प्रेजेंट है। अब हाइड्रोजन काउंट करो, three three six seven eight nine ten और यहाँ पर एक इलेवन, बोलो आ जाएगा ना, और बी आर। तो molecular formula तो सेम है। अब बताओ क्या स्ट्रक्चर हमारी सेम है? तो बिल्कुल नहीं। यहाँ पर हमारा बना था टू पेंटेन, क्या बना था, टू पेंटेन। लेकिन अगर यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर बनेगा थ्री पेंटेन, बोलो बनेगा ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि molecular formula हमेशा सेम रहने वाला है, लेकिन जो इसकी स्ट्रक्चर होने वाली है वो यहाँ पर क्या हो जाएगी, डिफरेंट हो जाएगी। जो ऐसे हमारे आइसोमर होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, ऐसे आइसोमर को हम बोलते हैं पोजिशनल आइसोमर। ओके, इनको हम क्या बोलेंगे, पोजिशनल आइसोमर। आइसोमर क्या होता है, जिनका molecular formula same होता है लेकिन उनकी स्ट्रक्चर जो होती है वो डिफरेंट होती है। क्या होती है, स्ट्रक्चर डिफरेंट होती है। इसको आप याद कर लेना। अब सीखते हैं हम अपना आइसोमर। हो गया आपका? देखो अब हमारे जो आइसोमर होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे टू टाइप्स के होते हैं। क्या होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। एक होते हैं हमारे constitutional आइसोमर, सेकंड होते हैं हमारे stereoisomer. लिखो आप constitutional आइसोमर और दूसरे क्या हो जाएंगे हमारे stereoisomer.
जो हमारे constitutional आइसोमर होते हैं, तो जब हम अपने अपने जियो साइंटिस्ट की या फिर हम कोई भी अपना नीट या इसके अलावा हम जीआईसी प्रवक्ता इन चीज़ की तैयारी करते हैं, constitutional आइसोमर वहाँ पर हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं, हमारे याद होने चाहिए। तो constitutional आइसोमर में क्या होता है कि जो इनकी कनेक्टिविटी होती है वो सेम नहीं होती। अब आपको याद रखना होगा जो constitutional आइसोमर होते हैं उनमें connectivity not same, can not connectivity same. क्या हो जाएगा, can not connectivity same. यहाँ पर हमारी कनेक्टिविटी सेम नहीं होगी। क्या होगा, कनेक्टिविटी सेम नहीं होगी। अब आपको याद रखने हैं उसमें कौन कौन से आइसोमर आते हैं। उसमें आते हैं हमारे पोजिशनल आइसोमर, सेकंड हो जाएगा हमारा चैन आइसोमर, नेक्स्ट हो जाएगा हमारा फंक्शनल आइसोमर और हमारा हो जाएगा मेटा आइसोमर और आ जाएगा हमारा टोटोमेरिज्म आइसोमर। ये सभी क्या हो जाएंगे हमारे constitutional आइसोमर में हमारे आ जाएंगे। अब हमें देखना है हमारे पोजिशनल आइसोमर क्या होता है। आप लिख लो, जिसमें हमारा molecular formula सेम होगा, जो वहाँ पर उस चैन में लगने वाला हमारा कोई भी सब्स्टिट्यूएंट या फिर कोई भी फंक्शनल ग्रुप क्या करेगा, अपनी कनेक्टिविटी चेंज करेगा, उसको क्या बोलेंगे हम, पोजिशनल आइसोमर बोलेंगे। देखो कैसे, अब यहाँ पर आओ, यहाँ पर one two three four five अगर हमने यहाँ पर लगाया बी आर, उसके बाद यहाँ पर अगर molecular formula पूछा जाए तो क्या आएगा, C five H eleven O, sorry C five H eleven और यहाँ पर आ जाएगा बी आर. बोलो आएगा ना। इसके बाद इसी बी आर को अगर हम क्या करें यहाँ पर लगा दें तो अब हमारा क्या आने वाला है, सी फाइव एच इलेवन और बी आर आ गया। अब भी अगर यहाँ पर पूछा जाए तो क्या हो रहा है, तो molecular formula तो सेम है, ओनली क्या हो रहा है कि बी आर की जो पोजीशन है वो हमारे यहाँ पर चेंज हो रही है। क्या हो रहा है, बी आर की पोजीशन यहाँ पर हमारी चेंज हो रही है। इसी प्रकार हमारा आता है, ये देखो यहाँ पर क्या है, वन डिग्री अल्कोहल है और इसी को अगर हम ऐसे कर दें तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू डिग्री अल्कोहल है। तो यहाँ पर क्या हुआ, फंक्शनल ग्रुप की ओनली क्या हो रही है, पोजीशन चेंज हो रही है। इस कारण क्या हो जाएगा, ये पोजिशनल आइसोमर हो जाएंगे। आपको इतना याद रखना ही होगा क्योंकि जो हमारा बेसिक होता है वो हमारे हर एक एग्जाम में यूज़ होता है। अगर आपका बेसिक स्ट्रॉन्ग है, चाहे आपको कितना भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन क्यों ना सामने आ जाए, आप उसे आसानी से सोल्व कर पाओगे। अपने बेसिक को स्ट्रॉन्ग करो अगर आपको अपने कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन को आसानी से करना है। ओके, तो ये हो गए हमारे पोजिशनल आइसोमर। इसके बाद आता है चैन आइसोमर। तो चैन आइसोमर में क्या होता है, देखो उतार लो एग्जाम्पल। चैन आइसोमर में लिखो कि जिसमें क्या होता है, हमारे जो molecular formula है वो सेम रहने वाला है, लेकिन जो हमारी चैन है वो हमारी लॉन्ग से शॉर्ट हो सकती है, शॉर्ट से हमारी लॉन्ग हो सकती है। Number of carbon and hydrogen जो है हमारे इक्वल होने वाले हैं। देखो कैसे, यहाँ पर हमने कुछ ऐसे लिया वन टू थ्री फोर, तो यानी कि हमारे सी फोर आ जाएंगे, six eleven six seven eight nine ten, यानी कि एच टेन हो जाएगा। बोलो हो जाएगा ना। और इसी चीज़ को अगर मैं ऐसे लिखूँ तो बोलो क्या ये वही molecular formula है या नहीं है, तो काउंट कर लो। यहाँ पर देखो आप थ्री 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 कितने सिक्स और थ्री नाइन, और एक यहाँ पर है आपका हाइड्रोजन, तो टेन टेन हाइड्रोजन हो जाएंगे आपके, और यहाँ पर वन टू थ्री और फोर, सी फोर है। तो पेरेंट जो पेरेंट स्ट्रक्चर है हमारी, यहाँ पर number of carbon and number of hydrogen जो है इक्वली रहने वाले हैं, चाहे वो कितनी ही लॉन्ग चाहे कितनी ही शॉर्ट में आप उसको करके लिख सकते हो, लेकिन molecular formula कभी भी चेंज नहीं होगा। फंक्शनल आइसोमर, यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा फंक्शनल आइसोमर। फंक्शनल आइसोमर में क्या होता है, जो हमारे फंक्शनल ग्रुप होते हैं, देखो ऐसे C O O H O H और हमारा क्या आ जाएगा सी एच ओ और एन एच टू, ये क्या होते हैं हमारे फंक्शनल ग्रुप होते हैं। इसमें क्या होता है कि फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं कि इनकी कनेक्टिविटी जो हो जाएगी वो डिफरेंट हो जाएगी। अगर एक बार वन डिग्री एमाइन है तो वो हमारा क्या बन सकता है, टू डिग्री एमाइन भी बन सकता है, one degree alcohol two degree alcohol भी बन सकता है। इसी प्रकार वन डिग्री एसिड हमारा क्या हो सकता है, टू डिग्री एसिड भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल देखो हमने यहाँ पर क्या लिया, यहाँ पर क्या हमारा ये यहाँ पर वन कार्बन से लगा हुआ ऑक्सीजन है, तो वन डिग्री एल्कोहल क्या हो जाएगा, वन डिग्री अल्कोहल। अगर इसी चीज़ को मैं ऐसे शो कर दूँ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू डिग्री अल्कोहल, क्या हो जाएगा, टू डिग्री अल्कोहल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या फंक्शनल ग्रुप की कनेक्टिविटी जो है वो डिफरेंट हो रही है, लेकिन molecular formula अभी बिल्कुल वैसा का वैसा ही है जैसा हमारा पहले था। इसके बाद आता है मेटा। जो हमारा मेटा होता है इसमें क्या होता है कि जो हमारा ग्रुप या एटम है ब्रिज वो हमारा सेम रहने वाला है, लेकिन जो इसके दाएं बाएं साइड हमारे जो एल्काइल हमारे एल्काइल पोजीशन है वो क्या हो जाएगी, यहाँ पर चेंज हो जाएगी। देखो कैसे, यहाँ पर हमने लिया एक बार हम एथाइल ईथर लेते हैं, क्या है हमारा एथाइल ईथर। अब इसमें क्या होता है कि मैं यहाँ का जो सी एच थ्री है उसको पूरे उठा के इस साइड ले जा सकती हूँ, बोलो ले जा सकती हूँ ना, और यहाँ का हाइड्रोजन यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ देखो क्या बन जाएगा, कुछ ऐसे हमें देखने को मिल जाएगा। तो फंक्शनल ग्रुप का जो बेस था अब भी वही है, लेकिन क्या चेंज हुआ, जो हमारी एल्काइल पोजीशन थी वो हमारे यहाँ पर चेंज हो चुकी है। ये क्या होता है हमारा मेटा आइसोमर होता है। क्या होता है, मेटा आइसोमर होता है। देखकर कंफ्यूज मत होना।
टोटोमेराइजेशन क्या होता है, आपने कभी पढ़ा होगा जो हमारे कीटो इनोल फॉर्म होती है वो क्या करती है, आपस में टोटोमेराइजेशन शो करती है। तो लिखो आप keto enol form show the tautomerization. देखो जब हमारी कोई चीज़ कीटो से इनोल फॉर्म में जाएगी या फिर इनोल से क्या होगा कीटो फॉर्म में आएगी, तो वहाँ पर क्या होगा, टोटोमेराइजेशन होगा। देखो ये क्या हमारी कीटो फॉर्म, क्या हमारी कीटो। अब कीटो को हमें क्या करना है, इनोल में चेंज करना है। जब हम इसको इनोल में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे कि यहाँ का जो एक एच है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऐसे उठकर आ जाएगा, और यहाँ से क्या हो जाएगा, पाई बॉन्ड ऐसे ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, कुछ ऐसे हमें देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पर आ जाएगा पाई बॉन्ड्स। क्या आ जाएगा, पाई बॉन्ड्स। लेकिन जो हमारी कीटो फॉर्म होती है मोर स्टेबल होती है देन इनोल फॉर्म, ठीक है, इनको आप याद रख लेना। तो इसके बाद हम चलते हैं अपने स्टीरियो आइसोमर। जो हमारा स्टीरियो आइसोमर है ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हमें याद रखना होगा, इसमें हम सीखते हैं। देखो जब भी हमारे पास स्टीरियो आइसोमर की बात आती है तो हमें याद रखना होगा इसका मोलिकुलर formula सेम होता है और इसकी कनेक्टिविटी जो होती है वो भी सेम होती है। क्या होती है, कनेक्टिविटी सेम। लिखो आप, इसमें आपको कतई भी कंफ्यूज नहीं होना, कनेक्टिविटी सेम, molecular formula भी सेम, कनेक्टिविटी भी सेम। जब यहाँ पर आ जाएगा कनेक्टिविटी भी सेम तो हमें देखना है, अब हमारे माइंड में आएगा कि कनेक्टिविटी कैसे सेम होती है मैम। देखो यहाँ पर हमने क्या लिया, कुछ ऐसे लिया, हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, बी आर और क्लोरीन। अगर मैं इसको ऐसे चेंज कर दूं, यहाँ पर आ जाएगा क्लोरीन और यहाँ पर हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ब्रोमीन। तो बोलो इसमें इसमें कोई डिफरेंस है? तो बिल्कुल नहीं। जैसा मॉलिक्यूल यहाँ पर था सेम वैसा ही मॉलिक्यूल हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ओनली रोटेशन हो रही है यहाँ पर, क्या हो रहा है, ओनली रोटेशन। कितना भी रोटेशन आप करा लो, क्या कनेक्टिविटी डिफरेंस हो जाएगी इसकी? बिल्कुल नहीं। यहाँ पर मोलिकुलर formula भी सेम है, कनेक्टिविटी भी जो है हमारी सेम है। सेम ही एटम से हमारे सारे के सारे ग्रुप या फिर एटम आपस में कनेक्ट हो रखे हैं, ना ही इनकी कोई पोजीशन चेंज यहाँ पर हो रही है। तो यहाँ पर क्या कनेक्टिविटी सेम है। जब भी ऐसा कोई होगा हमारे पास तो हमें क्या करना होगा, तो हमें जाना होगा अपनी मिरर इमेज पर। कहाँ जाना होगा, मिरर इमेज पर। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो नेट और गेट होता है उसमें यहाँ से ही क्वेश्चन बनकर आते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं क्या हमें मिरर इमेज है। तो देखो आप, हम इसके बाद क्या देखते हैं, मिरर इमेज। इनकी क्या देखते हैं, मिरर इमेज। तो क्या देखते हैं हम यहाँ पर, मिरर इमेज। अगर हमें यहाँ पर क्या है, अपनी मिरर इमेज शो कर रहे हैं तो क्या होगा, अगर मिरर इमेज नहीं शो कर रहे हैं तो हमारा क्या होगा, ये चीज़ हम इसमें देखते हैं। अगर मिरर इमेज शो करते हैं तो ये क्या हो जाएगी, टू पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। क्या हो जाएगी, टू पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। ये क्या हो जाएगा हमारा सुपर इम्पॉसिबल। बोलो, ये तो हमने अभी पढ़ा है और आप पे आ भी चुका होगा ये। एक क्या होता है, अगर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, मिरर इमेज शो करेगा तो क्या होता है, इनेंशियोमर। क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर। तो इनेंशियोमर का मीनिंग है यहाँ पर नॉन सुपर इम्पोजिबल, और ये क्या हो जाएगा हमारा, सुपर इम्पोजिबल होने के कारण हो जाएगा आइडेंटिकल। क्या हो जाएगा, आइडेंटिकल। तो अगर आपने जो फर्स्ट वीडियो है, सेकंड वीडियो है, जहाँ पर इनेंशियोमर और आइडेंटिकल के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपके ये जो चीज़ें हैं आपको आती होगी। आइडेंटिकल का मीनिंग है कि वहाँ पर क्या होगा, कायरल सेंटर नहीं होगा। क्या होगा, कायरल सेंटर नहीं होगा और वो अपनी मिरर इमेज पर क्या हो जाएगा, सुपर इम्पोज हो जाएगा। देखो यहाँ पर अगर हम कुछ ऐसे लेते हैं, यहाँ पर क्या लगा हुआ है, ओ एच, और यहाँ पर क्या लगा हुआ है ऐसे हाइड्रोजन, और यहाँ पर सी एच थ्री है, और यहाँ पर क्या है, सी एच थ्री है। अगर मैं इसकी मिरर इमेज बनाऊँ तो मुझको कैसे दिखेगी, वो कुछ ऐसे देखने को मिलेगी, O H, H, C H three और सी एच थ्री। अगर मैं आपसे पूछूं क्या ये अपनी मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज है, अगर आप इसको ऐसे डायरेक्ट देखोगे तब तो आप कहोगे कि नहीं मैम सुपर इम्पोज तो नहीं होने, हो पाने की। अगर हम इसको ऐसे उठाए, ऐसे उठा के इसके ऊपर ऐसे रखे तो हाइड्रोजन के पहले इस पर ओ एच आ जाएगा, ओ एच के पहले इस पर क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। लेकिन अगर हम क्या करें कि इसको 180 डिग्री रोटेशन करा दे, इसको ऐसे पलट दे पूरे को, तो हमारा क्या हो जाएगा, कुछ ऐसे देखने को हमें मिलेगा, जैसे ही बिल्कुल हमारा सेम ऐसे इसको ऐसे रोटेट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लेन ऑफ सिमेट्री भी यहाँ पर क्या हमारी प्रेजेंट है। क्यों? क्योंकि जो हमारे सी एच थ्री या सी एच थ्री है ऐसे लगे हुए हैं और ओ एच आपकी साइड है और हाइड्रोजन जो है पीछे की साइड है। अब प्लेन हम ऐसे डाल सकते हैं, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन एक दूसरे को क्या कर रहे होगे, बाइसेक्ट, यानी कि ओ एच और हाइड्रोजन आपस में बीच से ऐसे कट चुके होंगे और ये क्या कर रहे हो, आपस में बाइसेक्ट कर रहे होगे। C H three, C H three एक दूसरे को क्या कर रहे होगे, रिफ्लेक्ट कर रहे होगे। और यहाँ पर क्या है, कोई भी एकायरल सेंटर प्रेजेंट नहीं है, कोई भी कायरल सेंटर प्रेजेंट नहीं होने के कारण ये क्या हो जाएगा, कायरल, क्या हो जाएगा, एकायरल, और एकायरल होने के कारण क्या हो जाएगा, ये आइडेंटिकल, यानी कि अपनी मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज हो पाएगा। क्या हो जाएगा, सुपर इम्पोज हो पाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें, ऐसे ही हमने लिया ओ एच और यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर हमने लिया सी एच थ्री और यहाँ पर हमने लिया बी आर. अगर हम इसकी मिरर इमेज शो करें तो हमारा क्या आएगा, ओ एच, इस साइड क्या दिखेगा हमें, ओ एच, और यहाँ पर डैश डैश हाइड्रोजन और यहाँ पर हमें सी एच थ्री और यहाँ पर बी आर. अब बताओ क्या ये अपनी मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज है? चाहे आप इसको कितना भी रोटेशन करा लो, कितना भी घुमा लो, ये यहाँ पर क्या है, कायरल सेंटर प्रेजेंट है। यहाँ पर क्या है, कायरल सेंटर प्रेजेंट है। जब यहाँ पर कनेक्टिविटी ऑल फोर एटम्स की डिफरेंट हो जाएगी तो यहाँ पर कायरल सेंटर जनरेट हो जाएगा और वो क्या हो जाएगा, अपनी मिरर इमेज तो शो करेगा लेकिन मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज कभी नहीं हो सकता। तो वहाँ पर क्या आ जाएगा, इनएंशियोमर। क्या आ जाएगा, इनएंशियोमर। इन चीज़ों को आपको बिल्कुल नहीं भूलना क्योंकि यही चीज़ें जो है आपकी लास्ट में आपके काम आएगी। कनेक्टिविटी हमेशा क्या होगी, सेम होगी और उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, एक दूसरे की मिरर इमेज होगी। जैसे कि आप यहाँ पर मिरर लगाते हो तो जो आपको दाएँ साइड दिखेगा वही आपको क्या दिखेगा, बाएँ साइड भी देखने को मिलेगा मिरर के बाद। ठीक है, इसको आप याद रखना। इसके बाद चलते हैं, अगर हमारा मिरर इमेज ही ना हो तो हम क्या और कैसे करेंगे। ठीक है, इसको उतारो। देखो अगर मिरर इमेज ही ना दे तो वो हमारा क्या बोलेगा, डायस्टीरियोमर। क्या हो जाएगा, डायस्टीरियोमर। अब डायस्टीरियोमर है तो डायस्टीरियोमर में क्या होता है, जब यहाँ पर मिरर इमेज ही नहीं है लेकिन कनेक्टिविटी यहाँ पर भी क्या होगी, सेम होगी। ठीक है, तो जो हमारे सिस ट्रांस होते हैं वो क्या होते हैं हमारे डायस्टीरियोमर। क्या होते हैं, डायस्टीरियोमर। इस चीज़ को आपको याद रखना है, लिख लेना cis and trans form diastereomer. क्योंकि जो आपकी सिस होती है, सिस की जो मिरर इमेज होती है वो क्या आती है, सिस ही होती है, और ट्रांस की जो मिरर इमेज होती है वो क्या होती है, ट्रांस ही होती है। देखो अगर हम यहाँ पर सिस ऐसा कुछ एक कंपाउंड लेते हैं, सी एल हाइड्रोजन और सी एल, अगर मैं यहाँ पर मिरर लगाती हूँ तो देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सी एल हाइड्रोजन और सी एल। अब बताओ जो सिस है, सिस की मिरर इमेज क्या हो जाएगी, सिस ही हो जाएगी। लेकिन अगर मैं क्या करूँ कि यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है, जिस कार्बन से लगे हुए जो एटम है सेम होने चाहिए, तो यहाँ पर मैं ऐसे भी तो करा सकती हूँ ना। देखो सी एल और हाइड्रोजन, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सी हाइड्रोजन और सी एल। इसी की फॉर्म यहाँ पर क्या है, ट्रांस है, ये क्या हमारा सिस है, ये क्या हमारा सिस है और ये क्या हमारा ट्रांस है, हो जाएगी ना। अब ये जो ट्रांस है, कनेक्टिविटी तो अब भी हमारे यहाँ पर सेम है। देखो ध्यान से देखो, कनेक्टिविटी तो हमारी बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है, ओनली क्या हो, क्योंकि प्लेनर है molecule हमारा, और इसी कार्बन से सी एल हाइड्रोजन लगा हुआ है और इसी कार्बन से सी एल और हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो कनेक्टिविटी तो सेम है। लेकिन क्या सिस ट्रांस की मिरर इमेज होगा? तो बिल्कुल नहीं होगा। जितने भी सिस और ट्रांस फॉर्म होगी वे हमारी क्या होगी, डायस्टीरियोमर। इस चीज़ को हमें याद रखना है। और जिनकी जो होगी हमारी कनेक्टिविटी तो सेम होगी, लेकिन वे एक दूसरे की मिरर इमेज पर नहीं शो कर रहे होगे, क्या कर रहे हो, मिरर इमेज शो नहीं कर रहे होगे, हमारे क्या हो जाएंगे, डायस्टीरियोमर हो जाएंगे। तो ठीक है, आप इसको उतारो। इसके बाद हम चलते हैं इनेंशियोमर, उतारो पड़ेगी अपना इनेंशियोमर, क्या पड़ेगी, इनेंशियोमर। जो हमारा इनेंशियोमर होता है इसमें क्या होता है कि जो इनकी स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज होती है वो क्या हो जाएगी, सेम, क्या हो जाएगी, सेम। ठीक है, इसके बाद सेकंड हमें देखना है कि जो इनकी केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है वो क्या हो जाएगी, यहाँ पर सेम, क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। इसके बाद हमें याद रखना है कि क्या होता है, डिफरेंट optical activity, क्या हो जाएगी, डिफरेंट optical activity. लेकिन यहाँ आपको सीख कर चलो ताकि इन फ्यूचर आपको कोई भी दिक्कत फेस नहीं करनी पड़े। देखो इसके बाद एग्जामिनर हॉल में हम गए और एग्जामिनर ने डायरेक्ट हमसे ये क्वेश्चन कर लिया, तो हमने तो यही याद कर रखा है, इसी का आंसर हम देंगे। तो हम बोलेंगे कि उन्होंने हमसे डायरेक्ट कुछ भी करके कुछ भी पूछा और हमसे लास्ट में या फिर बीच में क्वेश्चन कर लिया, क्या आपने एनेंशियोमर पढ़ा है, तो हम बोलेंगे यस सर पढ़ा है। तो हमसे पूछेगा अच्छा एनेंशियोमर की प्रॉपर्टी बताओ, अगर आपको को-, कोई molecule दिया जाए उसमें आपको enantiomer हो तो आप उसको कैसे डिसाइड करेंगे, क्या उनके, क्या उनके अंदर कुछ खास प्रॉपर्टी होती है। तो हम बोलेंगे कि सर उनका जो स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज़ होती है सेम होती है एनेंशियोमर की, आर एस की। ओके, इसके बाद हम बोलेंगे कि जो उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो भी सेम होती है, तो हम बोलेंगे ओके। नेक्स्ट और कुछ, तो हम बोलेंगे सर कि उनकी optical activity जो होती है वो डिफरेंट होती है, तो ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने हमें कहा कि अच्छा अगर आपको कोई पोलरीमीटर प्रेजेंट नहीं है, उसके बिना हम आपको आर और एस निकालने को बोले तो क्या आप निकाल पाओगे? बिना पोलरीमीटर के आप बता पाओगे कि कायरल है अकायरल है? तो कैसे बता पाओगे? देखो उसके बाद हमें याद रखना है अगर है हमारा कोई अकायरल सॉल्वेंट। आपको इतना पक्का याद रखना है, अगर है अकायरल सॉल्वेंट तब क्या होने वाला है, स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज सेम होने वाली है और हमारी केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज भी क्या होने वाली है, सेम होने वाली है। इतना याद रख लेना आप। अगर आप इतना याद रख पाओगे तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप एग्ज़ाम जो है आपका एग्जामिनर होगा उसको सही आंसर दे पाओगे। लेकिन क्या है इसके बाद एक तो है कि अगर अकायरल सोलवेंट है तब क्या होने वाला है, स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज एंड केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज हमारी सेम रहने वाली है। लेकिन अगर हमने क्या किया कि यहाँ पर कायरल सोलवेंट लिया तो कायरल सोलवेंट होने के कारण क्या हो जाएगा कि अगर आपकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी सेम आ गई ना आपकी स्पेक्ट्रा में, तो जो वहाँ पर केमिकल शिफ्ट होगी ना एनएमआर में वो कभी भी सेम नहीं आएगी। क्या होगा कि वो कभी भी सेम नहीं आएगी। यहाँ पर क्या होगा, केमिकल शिफ्ट, जो केमिकल शिफ्ट की वैल्यू है वो हमारी यहाँ पर क्या हो जाएगी, डिफरेंट। अगर यहाँ पर कोई भी डिफरेंट हमें देखने को मिलेगा तो हम बता पाएंगे कि ये हमारा आर होगा, ये हमारा एस होगा। क्या होगा, ये हमारा आर होगा या फिर हमारा एस होगा। देखो अगर हमें दिया direct R alanine and S alanine, example के लिए अगर हमने ये लिए तो उसके बाद हम क्या सोचेंगे कि क्या होगा कि जो हमारा पोलरीमीटर है ऐसे आर एलानिन अगर उसमें डाला गया तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड ऐसे हमारी साइड आ, आना चाहेगा क्योंकि वो कायरल है, और वो कायरल होने के कारण क्या हो जाएगा, आर एलानिन क्या होता है, कायरल होता है, बोलो होता है या नहीं होता है, कायरल होता है ना। और ऐसा एलानिन भी क्या होता है हमारा, कायरल होता है, होता है ना। तो ये क्या होगा, ये कायरल होने के कारण क्या करेगा, इसको लेफ्ट साइड रोटेट कर देगा। जब इसके पोलरीमीटर में लेफ्ट साइड रोटेट कर देगा तो यहाँ पर माइनस में वैल्यू आ जाएगी, और यहाँ पर क्या हो जाएगा कि राइट साइड रोटेट करेगा और पॉजिटिव में हमारी क्या आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी। ठीक है इतना। इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, आर और एस की जब हम स्पेक्ट्रा बनाएंगे तो अगर यहाँ पर हमारा जो है स्पेक्ट्रा एनएमआर हमारा जो है सेम आ गया, अगर एनएमआर जो है सेम है यहाँ पर, ठीक है, अगर एनएमआर हमारा किसी स्पेक्ट्रा में सेम आ भी गया तो वहाँ पर क्या होगा कि हमारी जो यहाँ पर केमिकल शिफ्ट की वैल्यू है वो हमारी क्या होगी, हमेशा डिफरेंट आने वाली है। क्या हो जाएगी, केमिकल शिफ्ट की वैल्यू, वैल्यू डिफरेंट आएगी हमेशा। क्या आएगी, केमिकल शिफ्ट की वैल्यू हमेशा यहाँ पर हमारी डिफरेंट आने वाली है। आपको इतना याद रखना ही होगा। इसके बाद हमें देखना है जो हमारे लेमन होता है और हमारा ऑरेंज होता है, सेम फैमिली का होता है, और जो हमारे हमारी जो साँसें होती हैं और जो हमारा स्वाद होता है उनके उनकी खुशबू से और उनको उनके चखने के बाद बता सकता है ना कि वो हमारा कैसा स्वाद में है। जो हमारा ऑरेंज होता है उसका जो टेस्ट है वो हमारा अलग हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा, और जो हमारा लेमन होता है उसका जो टेस्ट है वो हमारा डिफरेंट हो जाएगा। लेकिन अगर आप देखो तो वो क्या होता है कि दोनों के दोनों जो होते हैं एक दूसरे के एनेंशियोमर होते हैं। एक आपका क्या होगा, आर एनेंशियोमर होगा, एक क्या होगा आपका एस एनेंशियोमर शो करता है। देखो हो गया आपका। अब हम जाते हैं अपने लेमन पर और ऑरेंज पर। जो हमारा लेमन होता है कुछ ऐसे होता है, देखो एक दूसरे की mirror इमेज होते हैं ये। ये क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन। और अगर मैं इसकी mirror इमेज बनाऊं तो कैसे आएगी, कुछ ऐसे आएगी। ये क्या है हमारा लेमन और ये क्या हो जाएगा हमारा ऑरेंज। तो जो हमारी बॉडी होती है ये क्या होती है, हमारी कायरल होती है। देखो जो हमारा एंजाइम होता है, एंजाइम्स के अंदर क्या आते हैं हमारे प्रोटीन, बोलो आते हैं ना प्रोटीन। और प्रोटीन के अंदर हमारे क्या आता है, एमिनो एसिड। क्या आता है, एमिनो एसिड। और जो हमारे एमिनो एसिड होते हैं क्या होते हैं हमारे कायरल। और अगर आपसे बात की जाए कि हमारी बॉडी के अंदर एंजाइम प्रेजेंट है तो यस, और एंजाइम के अंदर क्या है प्रोटीन, तो प्रोटीन भी हमारी बॉडी में प्रेजेंट है। और प्रोटीन के अंदर क्या पाए जाते हैं, एमिनो एसिड, तो हमारी बॉडी में भी एमिनो एसिड पाए जाते हैं। तो हमारी बॉडी कैसी हो गई, कायरल। क्या हो जाएगी, कायरल। तो हमारी बॉडी कायरल होने के कारण इन दोनों में डिफ्रेंशिएट क्रिएट कर सकती है। तो बोलो कर सकती है ना। तो इसके बाद हमारा आता है L-dopa and D-Dopa. जो हमारा L-dopa होता है ये जो हमारी एक डिसीज़ है जो हमारा वर्क करती है ड्रग्स के रूप में, जो हमें यूज़ होती है। और इसके बाद जो हमारी D-Dopa होती है वो क्या होता है, हमारा बायोलॉजिकली इनएक्टिव होता है। और बायोलॉजिकली इनएक्टिव होने के कारण वो वर्क नहीं करता किसी भी चीज़ में। देखो इनका formula देखते हैं L-dopa and D-Dopa का। तो L-dopa का जो formula होता है वो कुछ ऐसे होता है हमारा, sorry C O O H H N H two. निकालो आप, L-dopa बनाया है आपका यहाँ पर या फिर आपका D-Dopa बनाया है, आर एस निकाल लो, आर एस से बता सकते हो आप यहाँ पर आपका D-Dopa है या फिर हमारा L-dopa है। इसकी mirror इमेज कुछ ऐसे बनेगी, एच एन एच टू, O H O H, ये क्या हो गई, इसकी मिरर इमेज हो गई। बोलो हो जाएगी ना। अब यहाँ पर आर एस काउंट कर लो, तो वन टू थ्री और यहाँ पर आ जाए सॉरी फोर और यहाँ पर आ जाएगा थ्री, तो वन से टू और टू से थ्री, तो आपका क्या आना चाहिए था आर, लेकिन हो जाएगा एस, एस है तो आपका हो जाएगा L- dopa, क्या हो जाएगा L- dopa. और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, जब ये L- dopa है तो यहाँ पर आ जाएगा आपका D-Dopa, बायोलॉजिकली इनएक्टिव, क्या हो जाएगा बायोलॉजिकली हो जाएगा हमारा इनएक्टिव, और ये हो जाएगा हमारा पार्किंसन डिसीज, जो हमारी पार्किंसन डिजीज़ है ये हमारे ड्रग्स के रूप में यूज की जाती है, ठीक है। जितने भी enantiomers होते हैं हमारे मैक्सिमम ड्रग्स के रूप में यूज किए जाते हैं। थैलिडोमाइड भी जो है हमारे ड्रग्स के रूप में यूज किया जाता है। चलो पढ़ो diastereomer. जो हमारा diastereomer होते हैं क्या होता है, नॉट मिरर इमेज। इसको हमें याद रखना है कि एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं होते। इसमें क्या होता है, कम से कम हमारे पास क्या होना चाहिए, दो तो हमारे पास एसिमेट्रिक सेंटर होने ही चाहिए। Must have least two asymmetric centre होने ही चाहिए, यानी कि दो से कम से कम दो एसिमेट्रिक सेंटर हमारे पास यहाँ पर प्रेजेंट होने चाहिए। क्या होने चाहिए, कम से कम दो एसिमेट्रिक सेंटर प्रेजेंट होने चाहिए। और कनेक्टिविटी सेम क्या हो जाएगी यहाँ पर, कनेक्टिविटी सेम। इतना तो आपको याद रखना ही होगा। देखो अगर यहाँ पर हम अपना एग्जाम्पल लेते हैं कुछ ऐसे, सी एल और हाइड्रोजन ए, और यहाँ पर ए, बी और सी। अब आपको बताना है ए और बी एक दूसरे के क्या है और बी और सी एक दूसरे के क्या है और ए और सी एक दूसरे के क्या है। बोलो, बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हो। देखो अगर हम यहाँ पर मिरर लगाए, क्या यहाँ पर मिरर नहीं लग रहा है क्या? बिल्कुल लग रहा है। जो यहाँ पर मिरर इमेज पॉसिबल है, यानी कि क्या है, मिरर इमेज तो है, क्या है एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज है, तो यहाँ पर क्या है, कायरल सेंटर प्रेजेंट है, और कायरल सेंटर प्रेजेंट होने के कारण क्या हो जाएगा, एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज नहीं होंगे, लेकिन मिरर इमेज तो है। ए और बी क्या हो जाएगा, एक दूसरे के इनेंशियोमर, क्या हो जाएगी, इनेंशियोमर। इसके बाद आपको देखना है बी और सी क्या है। देखो यहाँ पर क्या है, अगर इसके इस साइड हम इसको रखते हैं तो ये क्या है, हमारी सिस फॉर्म है, तो सिस है ना, और ये क्या है हमारी, अगर आप देख पा रहे हो इसके ये यहाँ पर क्या है सिस और यहाँ पर क्या है ऐसे ट्रांसफॉर्म। तो ट्रांसफॉर्म होने के कारण क्या हो जाएगा, एक दूसरे के डायस्टीरियोमर। बी और सी क्या है हमारे डाया स्टीरियोमर, क्या हो जाएगी, डाई स्टीरियोमर। अगर ओ ए और सी की बात करते हैं हम तो देखो ये आप देख पा रहे हो यहाँ पर सिस फॉर्म है और यहाँ पर क्या है ट्रांसफॉर्म है, तो ये क्या हो जाएगी, एक दूसरे के डायस्टीरियोमर हो जाएगी। आपको याद रखना है जिसमें क्या है आपकी सिस ट्रांस हो और मिरर इमेज ही ना हो तो क्या हो जाएगा वहाँ पर डायस्टीरियोमर हो जाएंगे। सिस ट्रांस ऑलवेज हमारे क्या हो गए, डायस्टीरियोमर फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं। इसके बाद हम कुछ एक एग्जाम्पल के थ्रू इन सभी चीज़ों को हम सीखते हैं जो अब तक के लेक्चर में हमने पढ़ा है। देखो लिखो, P H B R H C L H C H three A P H B R C L H H C H three P H H C L B R H C H three P H H B R C L H C H three B C D A और बी रिलेशन बताना है आपको इन इन सभी में एक दूसरे के साथ क्या है, और ए और सी के बीच, ए और डी के बीच। ठीक है, देखो आप इन इनके बीच रिलेशन क्या है। इसके बाद बी और सी के बीच, बी और डी के बीच, सी और डी के बीच। बताओ आप इनके बीच रिलेशन क्या है। देखो आओ यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है, आपके दो डाइस्टी आपके एसिमेट्रिक सेंटर प्रेजेंट है। यहाँ पर देखो इस कार्बन से क्या लगा हुआ है, P H B R H, तो यहाँ पर सेम है, तो यहाँ पर C H three C L H, यानी कि कनेक्टिविटी तो आपकी सेम है। अगर आपकी कनेक्टिविटी सेम है, इसके बाद हम चलते हैं क्या यहाँ पर मिरर इमेज है, तो देखो आप ए और बी में मिरर इमेज है क्या, बी आर बी आर को अब बी आर बी आर के सामने है और सी एल हाइड्रोजन के, तो यहाँ पर क्या है, मिरर इमेज नहीं है। जब मिरर इमेज नहीं है तो क्या हो जाएगा, डाया स्टीरियोमर, क्या हो जाएगा, डायस्टीरियोमर हो जाएगा। अब ए और सी पर चलते हैं। ए और सी में क्या है, यहाँ पर इस कार्बन पर आओ तो पी एच वाले इस कार्बन से हमारा पी एच बी आर और हाइड्रोजन लगा हुआ, बल्कि यहाँ पर क्या है, पी एच बी आर और हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो यहाँ पर क्लोरीन है और यहाँ पर क्या है, बी आर है। तो यहाँ पर क्या है, कनेक्टिविटी डिफरेंट, जो जिसमें हमारी कनेक्टिविटी डिफरेंट होती है वो कौन सा आइसोमर होता है, हमारा होता है constitutional आइसोमर। क्या हो जाए, constitutional आइसोमर। आपको याद रखने ही होंगे क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। ए और डी, ए और डी क्या है एक दूसरे के, यहाँ पर आओ इस कार्बन पर, इस कार्बन पर P H hydrogen B R लगा हुआ है। अगर हम इनको पास बनाए तो बी आर बी आर के पास मिरर देगा और सी एल सी एल को, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, मिरर इमेज पॉसिबल है। और जहाँ पर मिरर इमेज पॉसिबल हो जाएगी वहाँ पर क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर। क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर। क्या हो जाएगी, एक दूसरे की इनेंशियोमर हो जाएगी। बी और सी, बी और सी क्या है एक दूसरे की, देखो यहाँ पर क्या लगा हुआ है, पी एच और यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर बी आर और यहाँ पर सी एल। तो यहाँ पर क्या कनेक्टिविटी डिफरेंट, जहाँ पर कनेक्टिविटी डिफरेंट होगी वहाँ पर क्या हो जाएगा, constitutional आइसोमर। इसके बाद बी और डी, बी और डी क्या है एक दूसरे के, तो पी एच इस कार्बन से पी एच हाइड्रोजन बी आर और इस कार्बन से हाइड्रोजन सी एल और सी एच थ्री। तो यहाँ पर क्या है कि कनेक्टिविटी तो सेम है लेकिन क्या एक दूसरे की मिरर इमेज है, तो एक दूसरे की मिरर इमेज तो नहीं है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डायस्टीरियोमर। क्या हो जाएगा, डायस्टीरियोमर। ठीक है, इसके बाद सी और डी में आओ, सी और डी में क्या है, पी एच, इस कार्बन से पी एच हाइड्रोजन बी आर, बल्कि यहाँ पर क्या है, सी एल लगा हुआ है, यहाँ पर क्या है, बी आर लगा हुआ है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगी कि कनेक्टिविटी डिफरेंट है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, constitutional आइसोमर हो जाएगा।
क्या हो जाएगा, constitutional आइसोमर हमारा हो जाएगा। तो गाइस आज हमने क्या पढ़ा है, आइसोमर। आइसोमर में काफ़ी अच्छा कुछ हमने आज सीखने को मिला है। इसमें हमारा जो, जो हमारा स्टीरियो आइसोमर है हमारे लिए काफ़ी यूज, यूज होने वाला है। हमारे जो एग्ज़ाम होते हैं, एग्ज़ाम में जो हमारा, हमारे जो क्वेश्चन बनते हैं मैक्सिमम यहीं से बन के आते हैं, डायस्टीरियोमर और हमारा क्या इनेंशियोमर। तो हमें ध्यान में रखना है जो एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज है वो हमारा आइडेंटिकल, जो नॉन सुपर इम्पोज है इनेंशियोमर, और जो मिरर इमेज ही ना दे वो हमारा क्या हो जाएगा, डायस्टीरियोमर। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। Thank you.